नमस्कार दोस्तों, मैं रोहित आपका स्वागत करता हूं आपके अपने channel study with ALISH ALEX पर। और आप जानते हैं हम अपने चैनल के माध्यम से RO ARO की तैयारी करा रहे हैं और हमारा उद्देश्य है आपको कम समय में बेहतर कंटेंट उपलब्ध कराना। और इसी कड़ी में आज हम आपके सामने लेकर आए हैं विज्ञान, और विज्ञान में हो जाती है बायोलॉजी। बायोलॉजी के हो जाते हैं आपके टॉप हंड्रेड क्वेश्चन, और ये क्वेश्चन आपके लिए हेल्पफुल होने वाले हैं। और ये जो समय है ये आपका रिवीजन का समय है। अब जो है थ्योरी वाली क्लास लेने का आपका कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। तो ये रिवीजन के लिए हो जाते हैं आपके बायोलॉजी के टॉप हंड्रेड क्वेश्चन, और ये वो क्वेश्चन है जो बार बार आपकी परीक्षा में पूछे जाते रहे हैं और आगे भी आने की संभावना बनी रहती है। तो चलिए देर ना करते हुए शुरू कर लेते हैं। ये रिवीजन है हमारा हंड्रेड क्वेश्चन का, और ये क्वेश्चन है बायोलॉजी के। और चलिए देख लेते हैं पहला क्वेश्चन हमारा क्या हो जाता है। जंतु विज्ञान यानी जूलॉजी अध्ययन करता है। जूलॉजी अध्ययन किसका करता है ये आपको बताना है, और इसका करेक्ट आंसर हो जाता है आपका सी, जीवित व मृत जानवरों दोनों का अध्ययन करता है आपका जूलॉजी, ठीक है। जूलॉजी की बात की गई है, जंतु विज्ञान, और ये जीवित व मृत दोनों का अध्ययन करेगा। और इसमें हमारे टॉप हंड्रेड क्वेश्चन हो जाते हैं, सारे क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है और दिए हुए कोड से जो है सही उत्तर का भी आपको चयन करना है। इधर आपकी सूची एक हो जाती है, इधर आपकी सूची दो हो जाती है। कौन कौन से किससे संबंधित हो जाते हैं ये आपको बताना है। पक्षी की बात करेंगे तो इसका जो संबंध है ये आपका हो जाता है ऑर्निथोलॉजी से। ऑर्निथोलॉजी ये पक्षी विज्ञान से संबंधित हो जाती है। वंशागति की बात करेंगे ये जेनेटिक्स से संबंधित हो जाती है। पर्यावरण की बात करेंगे ये इकोलॉजी से संबंधित हो जाती है। और जीवाश्म की बात करेंगे ये आपका पैलियोबायोलॉजी से संबंधित हो जाती है। इस तरह से आपका ए का तीन हो जाएगा और ए का तीन केवल एक ही ऑप्शन में दिया गया है। ए का तीन, बी का चार, सी का दो हो जाएगा और डी का आपका एक हो जाता है, ठीक है। और बी जो है ये आपका करेक्ट हो जाता है। और बात कर लेते हैं फूलों के अध्ययन को क्या कहा जाता है। ये वो क्वेश्चन है जो बार बार आपकी परीक्षा में पूछे जाते रहे हैं। फूलों के अध्ययन को आपका एंथोलॉजी कहा जाता है, ठीक है। एंथोलॉजी कहा जाएगा फूलों के अध्ययन को। एग्रोलॉजी की बात करेंगे तो एग्रोलॉजी आपका घास के अध्ययन को कहा जाता है, ठीक है। ये आपको याद रखना है, घास के अध्ययन को एग्रोलॉजी कहा जाता है। बात करेंगे कीटों के वैज्ञानिक अध्ययन को क्या कहा जाएगा। कीटों के वैज्ञानिक अध्ययन को क्या कहा जाता है तो ये कहा जाता है आपका एंटोमोलॉजी। कीटों के वैज्ञानिक अध्ययन को एंटोमोलॉजी कहा जाएगा। और बाकी की बात कर लेते हैं, इक्योथोलॉजी, ये आपका इक्योथोलॉजी हो जाता है। इसकी जो मत्स्य की रचना और कार्य की इत्यादि के अध्ययन को कहा जाता है इक्योथोलॉजी। एंटोमोलॉजी की बात करेंगे, कीटों के वैज्ञानिक अध्ययन को कहा जाएगा। पैरासीटोलॉजी ये आपका परजीवी जीवों के अध्ययन को कहा जाता है पैरासीटोलॉजी। मेलेकोलॉजी की बात करेंगे, ये मोलेस्को और इनके खोलों यानी सेल के अध्ययन को कहा जाएगा मेलेकोलॉजी, ठीक है। इस तरह से जो है आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं।
निम्नलिखित में कौन सा विषय जनसंख्या एवं मानव समुदाय के महत्वपूर्ण आंकड़ों के अध्ययन से संबंधित हो जाता है? जनसंख्या और मानव समुदाय के महत्वपूर्ण आंकड़ों के अध्ययन से संबंधित हो जाता है। कौन सा संबंधित हो जाता है ये आपको बताना है। और ये हो जाता है आपका जनांकिकी। जनांकिकी आपका जनसंख्या के अध्ययन और मानव समुदाय के महत्वपूर्ण आंकड़ों से संबंधित हो जाता है। विभिन्न संस्कृतियों के वैज्ञानिक विवरण के तुलनात्मक अध्ययन को क्या कहा जाता है? विभिन्न संस्कृतियों के वैज्ञानिक विवरण के तुलनात्मक अध्ययन की बात की गई है, उसको क्या कहा जाएगा? तो उसको आपका इथनोलॉजी कहा जाता है। ठीक है, ये आपको याद रखना है, इथनोलॉजी कहा जाता है। जैविक जगत में होने वाले कार्य, गुण, पद्धति के अध्ययन के इस ज्ञान को मशीनी जगत में उपयोग करने को क्या कहा जाएगा? मशीनी जगत में उपयोग करने को क्या कहा जाएगा? तो इसको कहा जाता है आपका बायोनिक्स। ठीक है, ये आपको याद रखना है, बायोनिक्स कहा जाता है इसको। और यहाँ हम समझेंगे इंपॉर्टेंट पॉइंट के माध्यम से, बायोनिक्स यानी जैविक जगत में होने वाले कार्य, गुण और पद्धति के अध्ययन को अजैव तंत्र पर इसका प्रयोग हो जाता है। बायोनोमिक्स की बात करेंगे, ये जीवधारियों का अध्ययन और उनके वातावरण के संबंध में अध्ययन हो जाता है। बायोनोमी की बात करेंगे, ये जीवन के नियमों का अध्ययन हो जाता है, यानी लॉ ऑफ लाइफ, इसके अध्ययन को बायोनोमी कहा जाएगा। और बायोमेट्री कहा जाता है आपका गणित एवं सांख्यिकी तकनीकों द्वारा जीव विज्ञान के अध्ययन को बायोमेट्री कहा जाएगा। ठीक है, ये सारे जो हैं आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, इनसे जो हैं आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। रेशम कीट पालन को क्या कहा जाएगा? तो रेशम कीट पालन को आपका सेरीकल्चर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सेरीकल्चर, रेशम कीट पालन को। एपीकल्चर की बात करेंगे, ये मधुमक्खी पालन से संबंधित हो जाता है। हॉर्टिकल्चर की बात करेंगे, ये आपका पुष्प देने वाले पौधों से संबंधित हो जाता है। और सेरीकल्चर आपका रेशम कीट से हो जाता है। और फ्लोरिकल्चर ये आपका सजावट के लिए काम आने वाले फूलों के संबंध में हो जाता है, फ्लोरिकल्चर। और इस वीडियो में हमारे टोटल हो जाते हैं हंड्रेड क्वेश्चन और सारे क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। निम्नलिखित में कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है, कौन सा सुमेलित नहीं है ये आपको बताना है। फूलों की खेती फ्लोरिकल्चर कहा जाएगा। फसलों की खेती एग्रोनॉमी हो जाता है। सब्जियों की खेती को हॉर्टिकल्चर नहीं कहा जाएगा, सब्जियों की खेती को कहा जाएगा ओलेरीकल्चर। ठीक है, ओलेरीकल्चर हो जाता है सब्जियों की खेती। और आपसे पूछा गया कौन सा सुमेलित नहीं है, तो सी आपका सुमेलित नहीं है। फलों की खेती ये आपका पोमोलॉजी हो जाता है।
और देख लेते हैं अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित युग्मों में कौन सुमेलित नहीं है, ये आपको बताना है कौन से इनमें से सुमेलित नहीं है। एपीकल्चर ये शहद की मधुमक्खी के बारे में कहा जाएगा, सेरिकल्चर ये सिल्क वर्म के बारे में हो जाता है, पीसीकल्चर ये लाख का कीड़ा नहीं है और हॉर्टिकल्चर आपका फूल हो जाता है। आपसे पूछा गया कौन सा सुमेलित नहीं है, तो सी आपका सुमेलित नहीं है। पीसीकल्चर जो है ये मत्स्य पालन से संबंधित हो जाता है, ये लाख के कीड़े से संबंधित नहीं है। आपसे पूछा गया कौन सा सुमेलित नहीं है, तो सी आपका सुमेलित नहीं है। और पीसीकल्चर जो है ये आपका मछली पालन से संबंधित यानी मत्स्य पालन से संबंधित हो जाता है। निम्नलिखित में कौन सी जोड़ी सुमेलित है? सुमेलित है कौन सी जोड़ी ये आपको बताना है शब्द और अर्थ की दृष्टि से। सही सुमेलित कौन सी है तो ये आपको बताना है। तो इनमें से सही सुमेलित हो जाएगी केवल लेक्सिकोग्राफी। लेक्सिकोग्राफी यानी शब्दकोश के संकलन को लेक्सोग्राफी कहा जाएगा और बाकी जो हैं ये आपके गलत हो जाते हैं। सही कौन कौन से हो जाते हैं इनमें से देख लेते हैं। लेक्सिकोग्राफी शब्दकोश का संकलन का संयोजन को कहा जाएगा। फिलोलॉजी भाषा की संरचना एवं विकास एवं इतिहास के अध्ययन को कहा जाता है फिलोलॉजी। एंटोमोलॉजी कीटों के अध्ययन को कहा जाएगा और आइकोनोग्राफी ये प्रतिमाओं और चित्रकला के अध्ययन को कहा जाता है। ठीक है, ये आपको याद रखने हैं, बार बार आपके क्वेश्चन यहीं से पूछे जाते हैं। विटीकल्चर के द्वारा निम्नलिखित में से कौन एक उत्पादित होता है? विटीकल्चर की बात की गई है और ये अंगूर की खेती से संबंधित हो जाता है विटीकल्चर। ठीक है, ये चीज़ें आपको याद रखनी है। कीट संवर्धन क्या है? कीट संवर्धन आपसे पूछा गया है तो कीटों की वृद्धि करने के विज्ञान को कीट संवर्धन कहा जाता है। ठीक है, ये आपको याद रखना है और बाकी आपके गलत हो जाते हैं। कीट संवर्धन कीटों की वृद्धि करने के विज्ञान को कीट संवर्धन कहा जाता है। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर कर सकते हैं और हमारे टेलीग्राम और व्हाट्सएप चैनल से जुड़ने के लिए लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और अगला क्वेश्चन हो जाता है हमारा, वर्मी कल्चर में प्रयुक्त वर्म होता है। वर्मी कल्चर में प्रयुक्त वर्म कौन सा हो जाएगा? तो ये हो जाता है आपका अर्थवर्म। अर्थवर्म हो जाता है जो वर्मी कल्चर में प्रयुक्त वर्म होता है। ठीक है, और इसको जो है केंचुआ कहा जाता है। ठीक है, वर्मी कल्चर यानी केंचुआ। जेनेटिक्स निम्न में से किसका अध्ययन हो जाता है? जेनेटिक्स की बात की गई है तो जेनेटिक्स में आपका आनुवांशिकता का और विचरण हो जाता है, इसको जो है जेनेटिक्स कहा जाएगा। ठीक है, ये आपको याद रखना है।
और अगला क्वेश्चन हो जाता है जेरेंटोलॉजी निम्नलिखित में से किसके अध्ययन से संबंधित हो जाता है। जेरेंटोलॉजी की बात की गई है और जेरेंटोलॉजी ये आपका वृद्ध अवस्था से संबंधित हो जाता है जेरेंटोलॉजी। और यहाँ देखेंगे अट्ठारह नंबर क्वेश्चन, वृद्धावस्था एवं काल प्रभावन के विषय में ज्ञान प्राप्त करने की विद्या क्या कहलाती है। वृद्धावस्था में काल प्रभावन के विषय में ज्ञान प्रभाव ज्ञान प्राप्त करने की विद्या ये जेरेंटोलॉजी कही जाती है। ठीक है, क्वेश्चन को आपसे किसी भी तरह से पूछा जा सकता है। जीर्ण वृद्ध होने की प्रक्रिया के अध्ययन को क्या कहा जाएगा, तो इसका भी करेक्ट आंसर आपका जेरेंटोलॉजी हो जाता है। पेडोलॉजी निम्न वैज्ञानिक अध्ययन से संबंधित है। पेडोलॉजी में किसका अध्ययन हो जाता है, तो पेडोलॉजी में आपका मिट्टी का अध्ययन हो जाता है। ठीक है, पेड़ आपके मिट्टी में लगाए जाते हैं इसलिए मिट्टी का अध्ययन ये हो जाता है। अस्थियों का अध्ययन विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है। अस्थियों की बात की गई है तो अस्थियों का अध्ययन हो जाता है आपका ओस्टियोलॉजी। ओस्टियोलॉजी ये अस्थियों के अध्ययन से संबंधित हो जाता है। और बात कर लेते हैं बाकी के बारे में। ओस्टियोलॉजी अस्थियों या हड्डियों के अध्ययन को कहा जाएगा। ओरोलॉजी पर्वतों के अध्ययन को कहा जाएगा ओरोलॉजी। सेरोलॉजी ये रुधिर सीरम या वैज्ञानिक के अध्ययन जाएगा। और जियोलॉजी ये पृथ्वी की आंतरिक संरचना तथा उसमें पाए जाने वाले पदार्थों के अध्ययन को कहा जाएगा जियोलॉजी। और ये हो जाता है हमारा हड्डियों की पढ़ाई विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत आती है, तो ये भी आपका ओस्टियोलॉजी हो जाता है। और सर्पों के विषय में जानकारी प्राप्त करना इसको क्या कहा जाएगा, सर्पों के विषय में जानकारी प्राप्त करने को सर्पेटोलॉजी कहा जाता है। ठीक है, ये आपको याद रखना है। सर्पेटोलॉजी कहा जाएगा सर्पों के विषय में जानकारी प्राप्त करना। निम्न में से बेमेल को ज्ञात करना है। बेमेल आपका कौन सा हो जाता है, तो बेमेल इसमें से हो जाता है साइकोलॉजी। साइकोलॉजी ये मनोविज्ञान से संबंधित हो जाते हैं। और बाकी जो फिजियोलॉजी, पैथोलॉजी और बैक्टीरियोलॉजी ये आपके विज्ञान से संबंधित विद्याएं हो जाती हैं। ठीक है, ये आपको याद रखना है। और ये जो है मनोविज्ञान से संबंधित हो जाता है और यही जो है अलग हो जाता है। हाइड्रोपोनिक्स क्या है, हाइड्रोपोनिक्स आपसे पूछा गया है क्या हो जाता है, तो ये हो जाता है मृदा विहीन पादप संवर्धन। मृदा विहीन पादप संवर्धन ये आपका हाइड्रोपोनिक्स कहा जाएगा। और अगर आपने अभी तक हमारी लास्ट बारह महीने की उत्तर प्रदेश की करंट नहीं देखी है तो आप करंट अफेयर देख सकते हैं। और ये हो जाता है जनवरी से दिसंबर की ये मैराथन क्लास हो जाती है। और करंट अफेयर ये पूरा जो है आपको फुल जो है इसमें करंट अफेयर मिल जाता है। लगभग इसमें ढाई सौ के आसपास आपको क्वेश्चन मिल जाते हैं। और अगर अभी तक आपने ये नहीं देखी है तो आप हमारे चैनल पर विजिट करेंगे, वहाँ आपको ये वीडियो मिल जाएगी। और उत्तर प्रदेश का करंट अफेयर डिटेल वाइज भी आपको मिल जाएगा और बाकी वीडियो भी टॉपिक वाइज हमने अपने चैनल पर अपलोड कर रखे हैं, वहाँ से जाकर आप देख सकते हैं। तो ये हो जाती है आपकी डार्विन के द्वारा। डार्विन के द्वारा लिखी गई है पुस्तक the origin of the species, ठीक है, ये आपको याद रखना है। विकासवाद का सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया है? विकासवाद का सिद्धांत आपसे पूछा गया है, तो इसके भी जो प्रतिपादक है ये आपके डार्विन हो जाते हैं। जैव विकास यानी इवोल्यूशन को सर्वप्रथम किसने समझाया है? जैव विकास को सर्वप्रथम किसके द्वारा समझाया गया है? तो ये हो जाते हैं आपके लैमार्क। जैव विकास को सर्वप्रथम लैमार्क ने समझाया है। विकास के उत्परिवर्तन सिद्धांत का प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया है? विकास के उत्परिवर्तन सिद्धांत का प्रतिपादन आपसे पूछा गया है और ये हो जाते हैं आपके ह्यूगो डी व्रीज ने। ह्यूगो डी व्रीज ने विकास के उत्परिवर्तन सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। जीवों में अत्यधिक विविधता का कारण क्या हो जाता है? जीवों में अत्यधिक विविधता का कारण यह आपका उत्परिवर्तन हो जाता है, ठीक है। और यहाँ हम बात करेंगे सबसे छोटे जीव के बारे में। सबसे छोटा जीव जो स्वयं विकास एवं प्रजनन करने में समर्थ है वो कौन सा हो जाएगा? सबसे छोटा जीव के बारे में आपको बताना है और ये हो जाता है आपको माइकोप्लाज्मा। माइकोप्लाज्मा हो जाता है सबसे छोटा जीव जो स्वयं विकास और प्रजनन करने में समर्थ हो जाता है। गर्म रुधिर वाले जंतु वे होते हैं जो अपने शरीर के तापक्रम को, इनमें से आपको बताना कौन सा करेक्ट हो जाता है। गर्म रुधिर वाले जंतु हो जाते हैं, तो गर्म रुधिर वाले जंतु वे होते हैं जो हमेशा अपने तापमान को एक सा बनाए रखते हैं, ठीक है। जो अपने शरीर के तापक्रम को हमेशा एक सा बनाए रखते हैं वो गर्म रुधिर वाले जंतु हो जाते हैं। निम्न में कौन से जीव में रक्त नहीं होता है किंतु वे सांस लेते हैं? रक्त नहीं होता है फिर भी वे सांस लेते हैं, ऐसा कौन सा हो जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाता है आपका हाइड्रा। हाइड्रा में रक्त नहीं होता है फिर भी वे सांस लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी मछली नहीं है? तो इनमें से जो स्टार फिश होती है ये आपकी मछली की श्रेणी में नहीं आती है, ठीक है। और बाकी साफिश हो जाती है, गिटार फिश और पाई फिश ये आपकी मछली की श्रेणी में आ जाती हैं।
निम्न में से कौन एक वास्तविक मीन यानी मछली हो जाती है? वास्तविक मछली आपसे पूछी जाती है कौन सी हो जाती है? तो ये हो जाती है आपकी कैटफिश। कैटफिश एक मछली हो जाती है। निम्न में कौन सी वास्तविक रूप से मछली है? वास्तविक रूप से मछली कौन सी है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाता है समुद्री घोड़ा। समुद्री घोड़ा जो होता है ये आपका वास्तविक मछली हो जाता है, ठीक है। इसे बोनी फिश भी कहा जाता है, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। इसको बोनी फिश के नाम से भी जाना जाएगा। निम्नलिखित में कौन एक मछली है? इनमें से आपको बताना है कौन सी एक मछली हो जाती है। तो इसमें भी जो है आपका दिया गया समुद्री घोड़ा, ये एक मछली हो जाती है। और यहाँ हम बात करेंगे शार्क मछली में कितनी हड्डियाँ होती है। ये आपको बताना है शार्क मछली में कितनी हड्डियाँ होती हैं और इसका आंसर जो है चौंकाने वाला हो सकता है। इसका करेक्ट आंसर होता है शार्क मछली में एक भी हड्डी नहीं होती है। शार्क मछली में एक भी हड्डी नहीं होती है, ये आपको याद रखना है। सबसे बड़ा स्तनपायी कौन सा हो जाएगा? सबसे बड़ा स्तनपायी आपसे पूछा गया है और ये हो जाता है आपका व्हेल मछली सबसे बड़ा स्तनपायी हो जाता है। व्हेल निम्न वर्गों में किस वर्ग का प्राणी हो जाएगा? व्हेल आपसे पूछा गया है किस वर्ग का प्राणी हो जाता है। तो व्हेल जो है ये एक स्तनपायी हो जाता है। निम्न में से कौन स्तनपायी है? तो ये आपका व्हेल जो है ये एक स्तनपायी हो जाता है। इस तरह से जो है घुमा फिरा कर आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। निम्न प्रजातियों में कौन सी दांत वाली व्हेलों में विशालतम है? दांत वाली व्हेलों में विशालतम कौन सी हो जाएगी? तो ये हो जाती है आपकी स्पर्म व्हेल। स्पर्म व्हेल आपकी दांत वाली व्हेलों में सबसे विशालतम हो जाती है और इसकी जो लंबाई है ये आपकी 50 से 55 फुट लंबी तक हो सकती है, ठीक है। 50 से लेकर 55 फुट लंबी तक ये हो जाती है और 35 से 45 टन वजनी तक भी ये हो सकती है। निम्नलिखित में कौन अंडे देता है और सीधे बच्चे नहीं देता है? अंडे देता है कौन हो जाएगा? तो ये हो जाता है आपका एकेडीना। एकेडीना जो है ये अंडे देता है, बच्चे नहीं देता है। और यहाँ देखते हैं ये हो जाता है आपका एकेडीना। और ये जो है ऑस्ट्रेलिया और नया गिनी में रहने वाला मोनोटीम गन का प्राणी हो जाता है।
निम्नलिखित में कौन एक स्तनधारी अंडे देता है? कौन सा स्तनधारी है जो एक अंडे देता है? तो ये हो जाता है आपका एकिडेना, ये हम आपको ऊपर दिखा चुके हैं और ये क्वेश्चन आपसे 2022 में ही पूछा गया है। अंडे देने वाला जो स्तनधारी है ये आपका एकिडेना हो जाता है। उड़ने वाला स्तनपायी कौन सा हो जाएगा जो उड़ता है? ऐसा स्तनपायी बताना है जो आपका उड़ता है। तो ये हो जाता है आपका चमगादड़। चमगादड़ एक ऐसा स्तनपायी है जो उड़ सकता है। निम्नलिखित उड़ने वाले जीवों में कौन सा पक्षी वर्ग में नहीं आता है? पक्षी वर्ग में कौन सा नहीं आता है? तो पक्षी वर्ग में आपका जो चमगादड़ है ये पक्षी वर्ग में नहीं आता है। डॉल्फिन वर्गीकृत किए जाते हैं। डॉल्फिन वर्गीकृत किए जाते हैं तो ये हो जाता है आपका जो स्तनी में वर्गीकृत किए जाते हैं आपके डॉल्फिन। निम्न में कौन सा जीव अपनी त्वचा से सांस लेता है? कौन सा हो जाता है जो अपनी त्वचा से सांस लेता है? तो ये हो जाएगा मेंढक। मेंढक अपनी त्वचा से सांस लेता है। मेंढक कोल्ड ब्लड एनिमल हो जाता है। ये सही है, गलत है, इनमें से कोई नहीं या उपरोक्त सभी। मेंढक कोल्ड ब्लड एनिमल हो जाता है। तो इसका जो है ये ऑप्शन हो जाता है सही, ठीक है। मेंढक जो है कोल्ड ब्लड एनिमल हो जाता है। मेंढक के कायांतरण में क्या होता है ये आपको बताना है। मेंढक के कायांतरण में तो इसमें आंत छोटी हो जाती है, ठीक है, ये आपको देख लेना है। मेंढक के कायांतरण में आंत जो है ये छोटी हो जाती है। गैवेलियस यानी घड़ियाल बहुतायत में पाया जाता है। घड़ियाल बहुतायत में कहाँ पाया जाता है? तो ये आपका गंगा में पाया जाता है घड़ियाल। नृशंस प्राणी कौन सा हो जाएगा? जो नृशंस प्राणी है ये कौन सा हो जाएगा? तो ये हो जाता है आपका ऑटर। ऑटर जो है एक नृशंस प्राणी हो जाता है, ठीक है, और इसको जो है उदबिलाव भी कहा जाता है। ऑटर कहा जाता है आपका उदबिलाव को। निम्नलिखित में श्वान उपजातियों में कौन भौंकने में असमर्थ है? भौंकने में असमर्थ हो जाता है, कौन हो जाता है? तो ये हो जाता है आपका डिंगो। डिंगो एक ऐसा श्वान है जो भौंकने में असमर्थ हो जाता है। प्राय जो भालू गलियों में तमाशा दिखाता है वह कौन सा हो जाता है? जो आपका भालू गलियों में तमाशा दिखाता है वो कौन सा हो जाएगा? तो वो हो जाता है आपका रीछ।
निम्नलिखित जानवरों में कौन सा एक जानवर नहीं है जिसे थोड़ा सफलतापूर्वक भाषा का उपयोग करना सिखाया गया हो? कौन सा हो जाता है जिसको भाषा का उपयोग करना सिखाया गया हो? तो ये हो जाता है आपका कुत्ता। ठीक है, इन जानवरों में से कुत्ता एक ऐसा जानवर नहीं है जिसे थोड़ा सफलतापूर्वक भाषा का उपयोग करना सिखाया गया हो। निम्नलिखित में कौन सा एक कपि नहीं है? कौन सा एक कपि नहीं है? तो ये हो जाता है लंगूर। लंगूर जो है कपि की श्रेणी में नहीं आता है और गिबन, गोरिल्ला और ओरंगुटान ये आपके सब कपि की श्रेणी में आ जाते हैं। मानव सदृश लघुत्तम कपि हो जाता है। मानव सदृश लघुत्तम कपि है तो ये हो जाता है आपका गिबन। गिबन जो है मानव सदृश लघुत्तम कपि हो जाता है, यानी मानव से जो है ज़्यादा जो निकटता रखता है। और ये हो जाता है आपका गिबन। ठीक है, ये आपको देख लेना है। और इसका जो मूल स्थान है ये हो जाता है आपका पूर्व, दक्षिण, दक्षिण पूर्व एशिया के वर्षा वनों में ये पाए जा सकते हैं। ठीक है, ये हो जाते हैं आपके गिबन। पांडा भी उसी कुल का है जिसका कौन है? पांडा किस कुल का हो जाता है? तो पांडा आपका भालू के कुल का हो जाता है। निम्नलिखित जंतुओं में किसमें तीन प्रकोष्ठ वाला हृदय पाया जाता है? तीन प्रकोष्ठ वाला हृदय किसमें पाया जाता है? तो ये हो जाता है आपका मेंढक। मेंढक में आपका तीन प्रकोष्ठ वाला हृदय पाया जाता है। त्रिकोष्ठीय हृदय पाया जाता है। त्रिकोष्ठीय हृदय पाया जाता है। तो ये हो जाता है आपका जो उभयचर होते हैं। ठीक है, उभयचरों में आपका त्रिकोष्ठीय हृदय पाया जाता है। और ये क्वेश्चन RO ARO की परीक्षा में पूछा गया है। निम्नलिखित में से किस जंतु में खुर नहीं पाए जाते हैं? निम्नलिखित में से किस जंतु में खुर नहीं पाए जाते हैं? तो ये हो जाता है आपका गीदड़। गीदड़ में जो है आपके खुर नहीं पाए जाएंगे। बाकी हिरन, जेबरा और घोड़ा, इन तीनों में आपके खुर पाए जाते हैं। नीलगाय निम्नलिखित कुल में आती है। नीलगाय कौन से कुल में आती है? तो नीलगाय आपकी हिरन के कुल में आ जाती है। निम्न में से कौन सा जैविक मूल का हो जाता है? जैविक मूल का कौन सा हो जाएगा ये आपको बताना है।
तो ये हो जाता है मूंगा। मूंगा जो है ये एक जैविक मूल का हो जाता है। और इस वीडियो में आपको टोटल हंड्रेड क्वेश्चन मिलने वाले हैं और सारे क्वेश्चन जो है आपके लिए इम्पोर्टेंट हो जाते हैं। और ये वो क्वेश्चन है जो बार बार आपकी परीक्षा में पूछे जाते हैं। और यहाँ हम बात करेंगे ऑक्टोपस के बारे में। ऑक्टोपस क्या हो जाता है? तो ऑक्टोपस एक मृदु कवची मोलस्क हो जाता है, ठीक है। ये आपसे पूछा गया है, ये आपका एक मृदु कवची मोलस्क हो जाता है ऑक्टोपस। सबसे बड़ा अकशेरुकी कौन हो जाएगा? सबसे बड़ा अकशेरुकी आपसे पूछा गया है। तो ये हो जाता है आपका स्क्विड। स्क्विड जो है सबसे बड़ा अकशेरुकी हो जाता है। और ये जो क्लास है ये हमारी केवल रिवीजन के लिए चल रही है और अब थ्योरी पढ़ने का जो है समय जो है नहीं बचा है। दीमक को यह भी कहते हैं। दीमक को क्या कहते हैं? तो दीमक को आपका श्वेत चींटी के नाम से भी जाना जाता है। जुगनू होता है एक। जुगनू क्या होता है? तो जुगनू एक कीट की श्रेणी में आ जाता है। एक परजीवी पर दूसरे परजीवी के आश्रित रहने को क्या कहा जाता है? एक परजीवी पर दूसरे परजीवी के आश्रित रहने को क्या कहा जाएगा? तो इसको कहा जाएगा उपरजीविता। उपरजीविता कहा जाएगा एक परजीवी पर दूसरे परजीवी के आश्रित रहने को। और यहाँ हो जाता है निम्नलिखित में से कौन सा कीट नहीं है, ये आपको बताना है कौन सा इनमें से कीट नहीं है। तो जो मकड़ी है ये कीट की श्रेणी में नहीं आते हैं, बाकी खटमल, घरेलू मक्खी और मच्छर ये आपके कीट की श्रेणी में आ जाते हैं। मकड़ी कीट से भिन्न होती है क्योंकि मकड़ी में पाई जाती हैं। मकड़ी में क्या पाई जाती हैं जो कि जिससे वो कीट से भिन्न हो जाती हैं? तो मकड़ी में आपकी आठ टांगे पाई जाती हैं जिससे वो कीट की श्रेणी से बाहर हो जाती हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कीट नहीं है? तो इसमें भी जो है आपका हो जाता है मकड़ी। मकड़ी जो है ये कीट नहीं है। मकड़ियों द्वारा उत्पादित रेशम क्या कहलाता है? मकड़ियों द्वारा उत्पादित रेशम, तो ये कहा जाता है आपका गोसामर रेशम, ठीक है। गोसामर रेशम जो है ये मकड़ियों द्वारा उत्पादित रेशम हो जाता है। और ये क्वेश्चन जो है दो बार आपकी परीक्षा में पूछा जा चुका है।
रेशम का कीड़ा यानी सिल्कवॉर्म अपने जीवन चक्र के किस चरण में वाणिज्यिक तंतु पैदा करता है यानी फाइबर कॉमर्स पैदा करता है? किस चरण में हो जाता है ये आपको बताना है। तो ये हो जाता है आपका कोशित। कोशित यानी प्यूपा। जब वो प्यूपा होता है तो उस चरण में जो है वो तंतु पैदा करता है। रेशम कीट जिन पर पनपता वे हो जाते हैं। रेशम का कीट किन पर पनपता है? तो ये हो जाता है आपका सहतूत की पत्तियों पर। रेशम का कीट सहतूत की पत्तियों पर पनपता है और ये कुछ इस तरह से हो जाता है, ये हो जाता है आपका रेशम का कीट, ठीक है। और इस तरह से जो है ये रेशम का निर्माण करता है। निम्नांकित में से कौन एक कीट के शरीर से निकला स्राव हो जाता है? तो ये हो जाता है आपका लाख। और इस लाख को जो है लाख के कीट से प्राप्त किया जाता है, ये भी आपको याद रखना है। निम्नलिखित में से कौन कीटों से प्राप्त नहीं होता है? कौन सा है जो कीटों से प्राप्त नहीं होता है? तो ये हो जाएगा मोती। मोती जो है कीटों से प्राप्त नहीं होता है। निम्नलिखित में से किस जीव का रक्त सफ़ेद होता है? सफ़ेद रक्त होता है किसका होता है? तो ये हो जाता है आपका तिलचट्टा, ठीक है। तिलचट्टा यानी इसको जो है कॉकरोच भी कहा जाता है, ठीक है। और कॉकरोच का जो ब्लड है वो आपका वाइट हो जाता है। लाल रक्त कणिका विहीन जंतु कौन सा हो जाएगा? लाल रक्त कणिका विहीन जंतु, तो ये हो जाता है आपका केचुआ। केचुआ जो है लाल रक्त कणिका विहीन जंतु हो जाता है। निम्नलिखित में से किस ग्रुप में जंतु प्राय रात्रिचर होते हैं? रात्रिचर हो जाएंगे किस ग्रुप के हो जाएंगे ये आपको बताना है। तो ये हो जाएंगे मच्छर हो जाएगा, चमगादड़ हो जाएगा और उल्लू, ये तीनों जो हैं रात्रिचर हो जाते हैं। निम्नलिखित में से किसका मस्तिष्क उसके शरीर के अनुपात में सबसे बड़ा हो जाता है? किसका मस्तिष्क उसके शरीर के अनुपात में सबसे बड़ा हो जाता है? तो ये हो जाता है आपका चींटी। और चींटी का जो मस्तिष्क है उसके शरीर के अनुपात में सबसे बड़ा हो जाता है। और जब चींटियां काटती हैं तो वे अतःक्षेपित कर देंगी। क्या अतःक्षेपित करती हैं? तो ये हो जाता है आपका फार्मिक अम्ल। और ये जो है बार बार तरह तरह से जो है क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, ठीक है। चींटियों के डंक में कौन सा अम्ल पाया जाता है? ये आपका फार्मिक अम्ल होता है। इस तरह से भी जो है क्वेश्चन बनता है।
मच्छरों के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। कौन सा हो जाता है आपको बताना है। केवल नर रक्त चूसते हैं, तो ये तो गलत हो जाता है, केवल नर रक्त चूसते हैं ये गलत हो जाएगा। केवल मादा रक्त चूसती है तो ये आपका करेक्ट हो जाता है। ठीक है, ये आपका हो जाता है करेक्ट। केवल मादा जो है वो रक्त को चूसने का काम करती है। मादा पौधों का रस चूसती है, ये भी गलत हो जाएगा। मादा की अपेक्षा नर के डैने बड़े होते हैं, ये भी आपका गलत हो जाता है। और नर की अपेक्षा मादा के डैने बड़े होते हैं, तो ये आपके दो और पाँच करेक्ट हो जाते हैं और दो और पाँच दिए गए हैं आपके ऑप्शन नंबर डी में। ठीक है, और ये क्वेश्चन जो है आपसे RO ARO की परीक्षा में ही पूछा गया है। निम्नलिखित में कौन सा जानवर बिना पानी पिए सबसे लंबी अवधि तक रह सकता है? बात की गई है बिना पानी पिए, तो बिना पानी पिए आपका रह जाता है कंगारू चूहा। जो आपका कंगारू चूहा होता है ये बिना पानी पिए काफ़ी लंबी अवधि तक जीवित रह सकता है। और निम्नलिखित में से कौन सा जानवर ठोस मूत्र उत्सर्जित करता है? तो ये भी आपका कंगारू चूहा हो जाता है। ठीक है, ठोस मूत्र उत्सर्जित करेगा आपका कंगारू चूहा। घोंसला बनाने वाला एकमात्र सांप हो जाता है, कौन सा हो जाता है जो घोंसला बनाता है? तो ये हो जाता है आपका राजनाग या किंग कोबरा। किंग कोबरा जो है ये एकमात्र ऐसा सांप हो जाएगा जो अपना घोंसला बनाता है। कोबरा सर्प का विष होता है। कोबरा सर्प का विष कैसा होता है? तो ये हो जाता है आपका तंत्रिका विषी। तंत्रिका विषी हो जाएगा कोबरा सर्प का विष। निम्नलिखित में से किस एक सर्प का मुख्य भोजन अन्य सर्प होते हैं? ठीक है, उनका जो भोजन होता है वो अन्य सर्प को जो है खाता है। ऐसा कौन सा सांप हो जाता है जो दूसरे सांपों को खा जाता है? तो ये हो जाता है आपका नागराज। नागराज जो है ये ऐसा सांप होता है जो आपके दूसरे सांपों को खा जाता है। निम्नलिखित में कौन सा सांप जहरीला नहीं होता है? जहरीला कौन सा नहीं है ये आपको बताना है। तो ये हो जाता है आपका अजगर। अजगर जो है ये आपका जहरीला नहीं होता है, ये जो है अपने भोजन को निगल लेता है।
सांप के जहरीले विषदंत होते हैं जो रूपांतरित रूप है। कौन सा रूपांतरित हो जाएगा? तो ये हो जाता है आपका जम्बिका दंत, ठीक है, जम्बिका दंत होते हैं जो रूपांतरित होते हैं और ये भी जो है आपसे RO ARO की परीक्षा में पूछा गया है। कुत्ता एक शाकाहारी जानवर है, क्या ये सही हो जाएगा, क्या ये गलत हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं या उपरोक्त सभी। तो ये जो है गलत हो जाता है, कुत्ता एक शाकाहारी जानवर नहीं है। कीटभक्षी पौधे मिट्टी में किसकी कमी से उगते हैं? कीटभक्षी पौधों की बात की गई है, ये मिट्टी में किसकी कमी से उगते हैं? तो ये हो जाते हैं आपके नाइट्रोजन की कमी से उगते हैं कीटभक्षी पौधे। निम्नलिखित में कौन सा एक कीटाहारी पादप हो जाता है? कीटाहारी पादप हो जाता है आपका घटपर्णी, ठीक है, घटपर्णी हो जाता है कीटाहारी और ये जो है आपका मेघालय में पाया जाता है। घटपर्णी के निम्नलिखित भागों में कौन सा एक घट में रूपांतरित होता है? कौन सा रूपांतरित हो जाता है घट में? तो ये हो जाता है इसका जो पत्ता होता है ये आपका घट के रूप में रूपांतरित हो जाता है। और निम्नलिखित में कौन सा एक सही रूप से सुमेलित नहीं है? कौन सा सुमेलित नहीं है वो आपको बताना है। यीस्ट की बात करेंगे किण्वन के समय काम आता है। कैसीन की बात करेंगे ये आपका दुग्ध प्रोटीन में पाया जाएगा। और एलोवेरा की बात करेंगे ये आपका आवर्त बीजी हो जाता है। और घटपर्णी जो है ये परजीवी आवर्त बीजी नहीं है, ये आपका हो जाता है गलत। आपसे पूछा गया सुमेलित कौन सा नहीं है, तो डी आपका सुमेलित नहीं है। और नेपेंथीज यानी घसियाना घटपर्णी नामक दुर्लभ एक आवात आपातीय पौधा पाया जाता है। ये कहाँ पाया जाएगा? तो ये आपका पाया जाता है मेघालय में। पौधे के कौन से भाग में हल्दी प्राप्त होती है? पौधे के कौन से भाग से हल्दी प्राप्त होती है? तो पौधे के जो है तने से हल्दी प्राप्त हो जाती है। हल्दी के पौधे का खाने लायक हिस्सा कौन सा होता है? तो ये हो जाएगा जो इसका प्रकंद होता है वो इसका खाने लायक हिस्सा हो जाएगा। और ये हो जाता है हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन। इसमें हमने टोटल आपको हंड्रेड क्वेश्चन करा दिए हैं। हल्दी भूमिगत तने का उदाहरण है जिसे कहते हैं। हल्दी जो है एक भूमिगत तने का उदाहरण है और इसको क्या कहा जाएगा? तो इसको जो है राइजोम कहा जाता है। और ये क्वेश्चन जो है हाल में 2021 में ही आपसे पूछा गया है RO ARO की परीक्षा में। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर कर सकते हैं और हमें मोटिवेट करने के लिए एक लाइक तो आप कर सकते हैं। और हमारे टेलीग्राम और व्हाट्सअप चैनल से जुड़ने के लिए लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और तब तक के लिए नमस्कार।